प्रिये छात्रों पतंजली IS Academy की online कक्षा में आपका स्वागत है और आज हम लोग एक बड़ा ही महत्पुर्ण खंड जो छुटनाग पूर कास्तकारी अधिनियम के नाम से जारकंड में जाना जाता है इस टॉपिक के बारे में डिसकस करेंगे आज जो हम डिसकस करने जारे हैं उस डिसकस का पॉइंट ए है कि जारकंड में आदिवासी जमीनों की रक्षा के लिए अंग्रेजी काल में जो सबसे महत्पुर्ण कानून बना जिसका नाम था छुटनाग पूर टेरंसी एक्ट या एक्ट लाने के पीछे कौन सी परिस्थित चार भागों में बाटने की कोशिस की है पहली बात जारकंड पर अंग्रेजी नियंतरन मतलब जारकंड का जो भूच्छतर है इस भूच्छतर पर अंग्रेज कैसे अपना अधिकार अस्थापित किये और इस छतर के लगान की वसुली के लिए इस छतर के संसाधनों पर नि निर्मान किये इसके पस्चात हम चर्चा करेंगे कि उन्होंने जो बेवस्था लागू की उस बेवस्था का यहां के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा खास करके आदिवासियों के जीवन पर वे क्या प्रभाव लेकर क्या है इतना तुत है था कि प्रभाव सोसनकारी था द मलब अंग्रेजों की विवस्था से तंग आ करके कुछ जन्जातियां लगातार विद्रोह करना आरभ कर देंगी। परियाप्त नहीं साबित होंगे और यहीं ओ आवसकता है जब C&T की आवसकता मसूस की जाएगी बिरसा मुंडा के विद्रोह ने एक प्रिष्ट भूमी रख दी कि अगर छोटा नागपूर चत्र में अंग्रेजी नियंत्रन को दिर्ग काल तक बनाये रखना है तो ऐसे में यहाँ पर आदिवासी हीतों की रख्षा के लिए एक सार्थ कानून आनिवारिय होगा देखे मैं इसकी परत दर परत आज आपसे ब्हक्या करूँगा सबसे पहले मैं चार्चा करता हूँ कि जार्खंड पर अंग्रेजी नियंत्रन किस प्रकार अस्थापित हुआ और कैसे यह आगे बढ़ाओ 1765 में बकसर का युद्ध होता है 1764 में बकसर का युद्ध होता है इस युद्ध में बंगाल का नवाब मिरकासिम अवद का नवाब सुजाउदावला और मुगलबाद साह आलम तीनों ब्रिटिस सेना के सामने पराजीत हो जाते हैं ऐसे में एक तीनों सासकों के साथ इलाहाबाद की संधी करती है 1765 में जो इलाहाबाद की संधी की गई उसमें प्रस्ताव किया गया खास करके मुगल वादसा साह आलम टू ने ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी को यह अधिकार दे डाला कि कंपनी बंगाल के छेत्रों में दिवानी अ मतलब होता है जमीन, जायदात, संपती, उत्राधिकार, वसीयत से जैसे विस्यों को दिवानी अधिकार कहते हैं अर्थात बंगाल में लगान लगाने, लगान की वसूली करने और लगान पर नियंतरन करने का अधिकार पूरी तरह से अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी क प्राप्त हो गया जब अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी को एधिकार प्राप्त हुआ तो चुकि बंगाल एक बड़ा सुबा था और इसी के अंतरगत बिहार, उडिसा और जारखंड और आज का बंगला देश का भी भूभाग आता था ऐसे में जो प्रोभीजन बंगा जारखंड के लिए भी मिला, तो जारखंड पर भी लगान लगाने और लगान वस्ले का अधिकार इस संधी के जरिए अंग्रेज्यों को प्राप्त हो गया, आगे चल करके अंग्रेज सीधे जारखंड की भूमी में परवेस करते हैं, और सरव पर्थम 1767 में जारखंड के पिसे भूमी पर अंग्डेजों का परवेश सीभूम के च्षेत्र हुहता है और सीभूमी पुरण के राजा जगरनात ढाल हैं अंग्रेज जगरनात ढाल की जगह नीमानी ढाल को वहाँ का सासक मनाते हैं ढालर्भूम च्षेत्र का। उदे सिथात नया सासट अधिक लगान देगा, अधिक भुगदान करेगा, इसके साथ सर्तों को करना असान होगा, मनमानी करनी किस्विधा होगी, इसलिए प्रयास किये गए। सिभू पर बाद में होजन जातियों का कुछ इलाके थे, उसके उपर भी रबसे जैसे अधिकारियों ने लगातार आक्रमन करके कबजा कर लिया, फर्गूशन जैसे लोगों ने उसके आसपास धनबाद और मानभूम जैसे छित्रों पर कबजा कर लिया, जबकि दुसरा सबस के गुपाल राय को राजा बनाए और उनसे मनमाफिक लगान की दर तै कर लिए, मालगुजारी वसुली, छोटनागपूर के राजा इस समय दरपनात सा है, वे भी अंग्रेजों के साथ संधी कर लेंगे और उनके द्वारा निरधारित लगान का भुगतान करने के लिए त प्रसासनिक फिर बदल भी किए गए आगे चलकर एक बड़ा ही 1789 में एक स्टेटमेंट कोट होता है, जो दिखाता है कि अंग्रेजों के जारखन के प्रसी लालसा कितनी उग्रती, यानि 1789 में लौड कार्नवालिस भारत बंगाल के गवर्नर जनरल हैं, और इस पत पर रहते हुए वे छोटनागपूर हैं जो लगान को अधिक भुक्तान कर सकते हैं, इसलिए सब्द का प्रयोक किया गया, 1793 में बंगाल में पहली बार एक बड़ा सेटलमेंट हुआ, जिसे परमानेट सेटलमेंट, अस्थाई बंदो बस्त या जमिंदारी बंदो बस्त के नाम से जानते हैं, इसमें एक भारत पूरी क्रिसी प्रणाली में प्यापक परिवर्टन हुआ था क्यों कि इसके पूर्व राज तंत्री ये सत्था में राजा भुस्वामी होता था परंतु अब जमिनदार भुस्वामी हो गए और और जमिंदारों को इस बंदोबस्त के जरी अधिकार मिला, कि वे लोगों से कितना लगाना असुलना है, इसकी निर्धारन कर सके हैं, जो बेक्तिल लगान न दे, उसे भूमी छिन सकते हैं, और किसी दुसरे को निलाम कर सकते हैं, यानि जमिंदार भू स्वामी बन गए और वे सर्वे सर्वा ओल इन ओल बन गए, किसी को अपदस्त करना, किसी को भू अधिकार देना, यह सब कुछ उनके अंदर का खेल हो गया, हाथों का खेल हो गया, ऐसे में एक जमिंदारी सेटलमेंट लागू हुए, बाद में अंग्रेजों के यहां के एक समान ने पेयपदार्थ, जिसे हडिया कहा जाता है, जिसे देवी देवताओं पर भी तपान के रूप में अपित किया जाता है, और साथ में लोग इसका भोग भी करते हैं, या बासी चावल से बनाया जाता है, इसके उपर हुने कर लगाया, जिसे पुत्चाई कर कहते थे, ठीक है, 1878 में अंग्रेजों ने इस्चेतर के लिए एक बन प्रबंधन कानू लेकाया, यानि जंगल और जंगल के उत्पादों के उप्भोग, उसमें परवेश से जुड़े कुछ निश्चित नियम बनाएगे, जो आदिवासियों पर भी लागू होते थे, इस क्रम में ऐसे बहुत सारे और भी प्रोविजन हैं, परन्तु मैंने समगर को यहां लाने के हो सकता नहीं समझी, क्योंकि एक कॉंसेप्ट खड़ा करना था कि किस परकार जारखंड में अंग्रेज आते हैं, पहले चरण में दिवानी अधिकार प्राप्त करते हैं, फिर यहां के सभी पुराने राजाओं को अपदस्त करके अपने संरक्षन वाले राजाओं को यहां पर अस्थापित करते हैं, कैसे जैकब कैम फर्यूशन रवसे जैसे धिकारी बाकी के छेतरों को बीजित करके एक अंग्रेजी सेटलमेंट विवस्था के अंतरगत लाके खड़ा कर देते हैं, जब वे पूरे बिवस्था पर अपना नियंतरन कर लेते हैं, राजनिती की काई पर उनकी पकड सुनिश्चित हो जाती है, तब वे यहां की अर्थ बिवस्था को अपने हिसाब से चंचालित करना आरम करते हैं, इस क्रम में जमिनदारी बंदोबस्थ और पुच्चाई कर इक्जामपल है, बाद में जंगली उत्पादों पर भी कंट्रोल करना अपने आप में कम आश्चारी की बात नहीं थी, अब हम जार्खंड के आदिवासी समाज के उन हकिक्तों की और आपको ले करके चलते हैं, जिसमें क्या है? वास्तों में पूरे परकरण को आप ऐसे समझें, कि जार्खंड आरव में एक जंगल परदेश था, और जार्खंड आरव में जो जंगल परदेश था, यहां पर बाहर के आदिवासी समदाय के लोग बड़े पैमाने पर आया करते थे, कोई रोहतास से चल कर आया था, कोई पर अपना घर बसाया, आसियाना बसाया और इस प्रकार इन सारों के द्वारा उन्होंने जंगलों में अपने लिए एक जीवन सैली बिक्सित की, इस जीवन सैली में भूमी पर सबका सामोही कधिकार होता था, मुन्डाओं ने जिस भूमी को बिक्सित किया, उसे खुट-क भूमी कहते थे, यानि यहां के जंजातियों के द्वारा बड़े पैमाने पर भूमीयों का विक्सित किया गया, ऐसी भूमी जिसमें क्रिसी कारे की जा सकती थी, और इस भूमी पर सबका सामोही कधिकार था, एक गाओं, दुसरे गाओं के बीच में कोई बिवाद न हो, इ दस भिस गाओं मिल करके एक पढ़ा पंचायत बनाते थे, जिसका प्रमुख मान की होता था, यानि मुंडा मान की विवस्था होते थी, यहां आपसे बिवादों को हल करना, समाजिक नियम बनाने का कारे करना, न्याइक फैसले देने का कारे करना, सब कुछ करता था, परन् अपने जीवन की विवस्था के लिए अपनी परंपरागत पंचायती विवस्था है, इन सब के साथ-साथ एक बात और भी है, जो आपको ध्यान देने की जावबत है, और वो क्या है, वह विवस्था है, जंगलों का प्रबंधन, आदिवासी जंगलों को अपनी संपति उनके लिए धार्मी का स्था के भी किंद्र हुआ करते थे, अब नियती को क्या पसंद है, और क्या हो रहा है, आप ऐसे समझें, ये तो था कि आदिवासीों की हकीकत क्या थी, ये पूरी विवस्था जो अंग्रेजों के द्वारा आरोपित की गई, इस पूरी विवस्था के अंग्रेजी सिस्टम पर पहला प्रभाव ये हुआ कि आदिवासी भूमी, गैर आदिवासीों के हाथों में आस्थान अंतरित हो रही है, यानि यहाँ पर क्या होने जा रहा है, कैसे हुआ, इस पूरे सिस्टम को हम आपको समझा रहे हैं, पारम परिक सासन विवस्था क का अंत हो जाएगा, दीकू समाज की अस्थापना हो जाएगी, अर्थात हुआ क्या, जमिंदारी सेटल्मेंट छोटनाकपूर छेतर में लागू कर दिया गया, जिस जमिंदारी सेटल्मेंट को छोटनाकपूर छेतर में लागू किया गया, इसे जमिंदार भुस्वामी ब कर दिया गया है कि ओ आदिवाशी करो का भुक्तान करने में पूरी तरह असमर्थ है अगले वर्स-अगर ओ भुक्तान नही पा रहा है तो जमिंदार उस से जमिन छीन करके किसी और को जमीन दे вниз किसी और वड Take किस के लिए है तो किसी और का मतलब है गैर आदिवासी यानि उत्तर बिहार से आने वाले लोग, बंगाल से आने वाले बंगाली समुदाई के लोग, इन लोग आते थे, साहुकार समाज के लोग, इन लोग एक कह करके लगान, कि मैं लगान चुका दूँगा, इस पर उचित लगान दूँगा, और आदिवासी जमीन को ले रहे थे जिस आदिवासी उनी जंगलों को काट करके जमीनों को खेती के लैक बनाया हो, सामोहिक रुप से खेती करते हो, वो जमीन परियार्त लगान भुगतान न करने के कारण अगले बर्स उनके हाथों से निकल करके दूसरे के हाथों में चली जा रही है और आदिवासी एक प्रका अगर पहले उत्पर होते थे तो जमीन पर हक किसका हो, इसका तै करने का फैसला जातिये पंचायत खोता था, जिसे अलग अलग जन जातियों में किसी में धोकलो सोहर, किसी में मुंडा मान की, किसी में माजी परगणे के नाम से जाना जाता था, परंतु, अंग्रेज जब अपने हिसाब से छेत्रों को जीते, तो इस छेत्र में थाना प्रणाली, कलेक्टर प्रणाली, कमिस्नरी प्रणाली, जिसे आधुनिक प्रसासनिक इकाईयों की अस्थापना करना शुरू कर दी, सभी विबादों को हल करने के लिए, जीला थाने में आदालते लगने लगी, कोट पे फैसले होने लगे, ऐसे में मुन्दा मानकी जैसे पद, ढखलो सोहर जैसे पद, बेगमानी हो गए, क्योंकि उनके अधिकार रही ही नहीं, फैसला अंग्रेज चाहेंगे वही होगा, अ सारी परंपरागत विवस्थाएं महतोहिन हो गई, इसका कोई महतो नहीं रह गया, क्योंकि यह जो लोग थे गारामीन विवादों, एक सधिक गाओं के विवादों, समाजिक नियमों को डिल करते थे, और इस सभी नियम धीरे-धीरे बेगमानी होते चले जा रहे थे, क्यो निलामी पहती के द्वारा легान भुखतान नहीं करने के अदिवासी जमीन, जमींदारों के द्वारा गर्द आदिवासी ओं को दे दिया जा रहा है, जो यह सर्थ पर उस जमीन को ले रहे हैं, कि वे जमींदार को सही समय पर सही उच्चित लगान का भुखतान कर देंगे। यह सब कुछ करने के दवरान एक नया दीकु समाज का प्रवेश हो रहा है दीकु मतलब जो बंगाल सैने वाले जमिंदार थे चुकि जमिंदार उच लगान की दर उच रखते थे तो उन्हें पता होता था कि कोई भी कास्तकार इस लगान को भुगतार नहीं करेगा इसलिए पीछे साहुकारों का समुदाय माडवाडियों का समुदाय आता था जो किसानों को कर्ज दने का काम करता था अगर आप इस वर्ष का लगान का भुगतार नहीं कर पाया तो कर्ज दे दिजिए एक व्याज चक्रविधी व्याज का एक अपने भीतर बड़ा कॉंसेप्ट र समाथिद होना पड़ा यानि आदिवासी जमीन बड़े पैमाने पर साहुकारों मरवाडियों या दूसरे समुदाय के लोगों में ट्रांसफर हुए कोते हैं कि जमीन के हग को प्रापत करने के लिए जब आदिवासी परमपरागत पंचायत में जाते तो होट में जाते हैं ऐसे में उनके पास पैसे के डिमांड अधिक होती थी और उनके पैसे के भुकतान आदिवासी कर नहीं पाते थे यानि कुल मिलाज विला करके जमिंदारों, साहुकारों, गैर आदिवासियों, पुलिस तंतर में काम करने वाले लोग, वकीलों के काम करने वाले लोग, इस समगर लोग मिल करके आदिवासी जीवन में पग पग पर दिकत पैदा करने लगी, जो दिकत पैदा किया इनके की और उनमूख हो गया थोड़ा आगे चलिए अंग्रेजों ने जब जंगल कानून लाया तो जब जमीन से आदिवासी अधिकार छोड़ रहे थे या उनके हाथों से जमीन निकल रहे थी तो उनका आसरह क्या था जंगल से लकडियों को काट के लाना इंधन के रूप में पर जरूरी हो गया कि वे अंग्रेजों से पर्मिशन ले महुगा हो जामून हो लाग से जुड़े चीज़े हूं तेंदू पत्ता हूं जिन पत्तों और चीज़ों का वे पर्यों करें अब सब प्रतिवन्थी थे या तो उसके उपर उनको टेक्स का भुगतान करना है तब अधिवासियों का धर्म आधी धर्म या सरना संस्कृति कहलाता है जो प्रकृति प्रेमी धर्म है लेकिन 1845 में सबसे पहले जार्खण में गौशनर मिशन का आगमन होता है बाद में तो मिशनों की बाढ़ आ जाती है छुटनागपुर का एथोलिक मिशन से होते हुए एव परवेश करते और उन्हें परलोभंदे करके और किसी तरीके से उन्हें राजी करके उन्हें कहते कि आप इसाई धर्म ज्वाइन कर लो आपके जीवन की समस्याओं का निदान हो जाएगा तो बड़े पैमाने परे लोग तिवरगती से यहां के आदिवासियों को सरना संस् फिसकृती नहीं छोड़नी चाहिए यह कम खुद टाना भगत जो उराओं के बड़े प्रसिद्यता थे मुंडा मुंडां के सबसे पर सिनता विर्श मुंडा ने भी किया पोटो सर्दार जैसे लोगों ने किया ठीके हरी वबावा जैसे लोगों ने किया इस सारे लोग इस जंगल के उपर कानून लगाए जा चुके हैं उनका पेव पदार थड़िया पटकर पहले ही स्यारोपित हो चुका है ऐसे में आदिवासी अपनी जीवगा को चलाएगा कैसे तो उन्होंने स्रमिक बन गे यानि स्रम करके द्यानिक पिट्टा भत्ता पर काम करने लगे कि आज काम करेंगे मजदूरी मिलेगी और उसी से अपने घर को चलाएंगे परतु यहां भी संकट अंग्रेज आदिवासीों के द्वारा बैठ बेगारी मजदूरी करा करके पैसा न देना इसका एक रूप बंदूरी भी कर लाता है आपको याद रहा चाहिए कि संथाल विद्रों भी कब हुआ था जब भागलपूर रेलेवे लेन का कारी चल रहा था और संथालियों से बेगारी कराई जा रही थी इधर भी खूटी नाची में एक पर्थाज जोड़ पकर रही थी यानि आदिवासी अब स्रमिक पर भी नहीं कर सकता है केवल उनके घर पर काम करेगा बदले उन्हें मुश्किल से एक टाइम भोजन मिल जाए और तन धकने भर किसी तरीके से बस्र मिल जाए यही उसके जी जमीन पहले से चले गए, समाज के गन्यमान बेक्ती लुप्त हो गए, पारापरिक्सासन बवस्था चली गई, इन सब के जाने कवाद जंगल में परवेश परपरतिबंध लग गए, हडिया निर्मान परपरतिबंध लग गए, बेगारी परथा सुरू हो गई, और की इज़त और आबरू भी संकट में, ऐसे में आदिवासियों के पास एक ही बिकल्प था, क्यों ये हथियार उठाएं, और उसका निर्णे कर दें, कि जो बेक्ती आपके साथ गलत रवईया अपनाता है, उसके साथ क्या करना है, और किस प्रकार करना है, परिनाम हुआ, ज धारकंड के आदिवासि पहले थे, जिन्होंने अंग्रेजी सिस्टम का पर्तिकार किया, और वह भी हथियारों के दम पर, हिंसक प्रविर्तियों के जरिये, इसकी बानगी देखनी हो, तो आप इन उदाहरनों में देखिए, हो बिद्रो 17 से स्टार्ट होता है, 1833 तक, यान ये भी लभग आपको 36 बर्सों का बिद्रो है, चेरो बिद्रो 1770 से स्टार्ट होगा, 1880 में होगा, तमार बिद्रो जो मुंडाओं का छित्र है 1780 तक चलेगा, कोल बिद्रो जिसका नेतरित बुद्धो भगत करेंगे 1831 बतिस, गंगा नरायन का भूमिज बिद्रो 1832, मु इरिशा का अंदोलं 1895 to 1900, सारे बिद्रो क्या दर्साते हैं, सारे बिद्रो एक खिता से दर्साते हैं कि आदिवासियों ने कभी बिना ठके, जब एक वार बिद्रो के सुरुबात होई, तक कभी गति गम, कभी गति अधिक, कभी तियूर, कभी धीमी, लिकिन अंग्रेजी स सिस्टम को स्विकार नहीं किया, अनवरत बिद्रो का जाल विछा दिया, कोई पलावू में, कोई माडभू में, कोई सेहवं के छत्र में, कोई राची में, कोई खुटी में, कोई कुलहान रिजन में, कोई भी छित्र, छोटा नागपूर का, इस बिद्रो से अच्छूता नहीं है और विद्रोह हिंसक हैं मतलब मार काट पर किये जा रहे हैं इसके स्लोगन है कटूंग बबा कटूंग कहते हैं कि सारे विद्रोहों ने अंतक्ता अंग्रेजों को या समझने के लिए मजबूर कर दिया कि अगर आदिवासी हीतों की रक्षा नहीं की गई तो छोटा नागपुर में दिरकाल तक सांती विवस्था के स्थापना करना लगातार हथियारों के दम पर किसी सिस्टम को संभव नहीं है यानि कहा जाए तो आदिवासीयों ने अपने ताकत के दम पर अपनी कुर्मानी के दम पर अंग्रेजों को विवस्थ किया कि आप पीछे लोटे जब अंग्रेजों को यह भासु हो गया कि इसके बीना और कोई विकल्प हमारे पास नहीं है तो उने एक प्रकार से आदिवासीयों के जीवन में परंपरागत विवस्थाओं को लाने का कोशिस करना आरम किया मैं इस संदर में सबसे जो पहला कानून है उसके बारे मैं आपको पहले चे बरता लेता हूँ ओं 1833 में एक कानून आता है जिसका नाम है विली किन्स रूल ठीके इस सबसे पहले हो जनजातियों ने जो अंगरेजों को ठकाया लगातार विद्रों से उसके परिणाम सरूप चाल्स विली किन्स ने एक नियम बनाए एक इस नियम जिस नियम के अधार पर कुलहान छेत्र में मुंडा मान की विवस्था जो हो की परंपरागत प्राच पर्यास किया गया जमिंदारों की भूमी का पहले संकुचित की गई बाद में समात की गई तो उसके द्वारा च्तक है गये तो जाकर करके मुंडा मान की विवस्था की पूनर्स नहुना होना होने के कशारनकि पने जीवन चत्र में किया गया जिससे तुहां पर संती आई फिर 1850 के डिकेट में जब छोटनागपूर चत्र में बड़े-बड़े बिद्रहों के सिती आई तो अंग्रेजों ने 1869 में छोटनागपूर टेनियोर्स एक्ट एक कानून लेकर के आई एक्चुरी छोटनाग पूटो नियोर्स एक्ट गुमला लुहरदागा छत्र में जो मुल रुप से ऊराओ जाती रहती थी जिनके भुमी को भुईहरी भुमी बोलते थे उस भुईहरी भुमी के सरवे के अधारपर निर्मित मालिक है कितने दिन से जोत्रा है कितना लगान देता है इसका एक रिकॉर्ड अधिकार अभिलेख तयार करके इस एक्ट को लागू किया गया आगे चल करके 1876 में छोटनागपूर इनकवर इस प्रसुड्यूर एक्ट को 1879 को फिर से लाया गया यह प्रोभिजन इसमें मौलिक रूप से हम लोग देख रहे हैं यानि भूईहरी के जो बाहर की जमीन थी जो खोड़कर जोगरे दुसरी जमीन थी उनको भी समें सामिल किया गया ताकि कास्तकारों के हीतों की वास्तिक तरपो रक्षा की जा सकें ठीक हम एक और चावतकारिक परिवर्त देख रहे हैं यहां पर 1888 में जहारखंड की जो आठ आदिम जन जातियां हैं इन जन जातियों को पुंच्वई अलाब जो हडिया जैसा ही देसी सराव है उसके निर्मान की सिमित पैमाने पर इजाजत दी 24 की घटना है और साथ वर्सों के बाद हम देख रहे हैं कि अंग्रेज ए अधिकार फिर से वापस दे रहे हैं पंच्वई जो है अंग्रेज बनाने का अधिकार वापस देर हैं इसी बीच 1885 में बंगाल टेनसीक्ट लाया जा रहा है बंगाल टेनसीक्ट को एक पॉइंट स समझिये डिल किजिये कि जो किसान 12 बर्स तक लगातार भूमी को जुदता हो ठीक है उसे अगर लगान भुकतान किया जाए तो कोई भी कास्तकार को उस जमीन से बेदखल नहीं किया जाएगा यानि जमीनों से जुड़े किसानों के अधिकारों की रक्षा के लिए अंग्र कि 1895 में बिर्शाम उन्डा का विद्रोभ ने सब कुछ बदल करके रफ दिया खास करके बिर्शामन ने क्या किया विर्शामन ने कहते हैं कि संगठन और सक्ति बना करके एक क्रिस्मस के दिन 25 दिसंबर को अंग्रेजों के चर्च पर मिशन पर हमले हो रहे हैं और बड़े पैमानों का कतल हो रहे हैं इस घटना ने पूरे इरोप को हिला दिया इंग्लेंड को भी सुचने के लिए मजबूर किया और हुआ कि अब इस दिसा में कोई ठोस कदम उठाया जाए जाए तो 1900 में तो विर्सा का निधन हो गया बट 1902 में सी एंटी कानून के लिए सर्वे स्टाट किया गया जिसे में सी एंटी एक्ट 1905 में लाए गया परणतु यह ट्रायल का सकते हैं सी एंटी वास्पिक रूप में प्रभावी होगा 1908 में 11 नवंबर आप समझ गए होंगे कि सी एंटी कानून की प्रिष्ट भूमी क्या है पहली प्रिष्ट भूमी का अधार था अंग्रे जार्खन प अपने हिसाब से लाएं इसके परिणाम सुरूफ आदिवासियों का जीवन संकट में चला गया इनके भूमी गई इनके जंगल से जुड़े अधिकार गये इनकी धर्म जाने लगी इनके समाजिक विवस्था चर मनाने लगी इनके बिगारी पर था इनमें पर चली थोने ल के पुनर विवस्था अस्थापित होनी चाहिए और पुनर अस्था अपनी के कुछ विवस्था किए गए परन्तु इन ब्रशाओं के बावजूर्ध भी बिरसा बूंडा का बिद्रो होना दर्साया यह बिवस्थाएं पर्याप्त नहीं है तो अन्तता बिरसा के निधन के सर्वे स्टार्ट हुगा और इस तर्वे का अधार पर सिंटी एक्ट 1908 लाया गया अगली कर्चा में सिंटी के हम मौलिक प्रोभिजन की चर्चा करेंगे जो आपको सरल होगा सिंटी के सब्द बड़े जटिल होते हैं लोग उसे पढ़ना ने चाहते हैं परन्तु जप्यसी के लिए इस चैप्टर से ही आपको छे प्रस्न पूछे जाएंगे अता आप इसे एक्डॉर नहीं कर सकते हैं यह आपके रिजल्ट के लिए बहुत निरनायक है ऐसे में सी एंटी एक्ट के प्रावधानों को सरल सब्दों में समझने के लिए और इसे क्या संभावित प्रस्न पूछे जा सकते हैं इसके लिए आप आगे का वीडियो दिखिए और आगे की लिक्चर को ज्वाइन के जिए मैं आपके सुख्यद यवं सफल जीवन की कामन करता हूँ धन्यवाद